गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट टू वीडियो है चैप्टर का। पार्ट टू वीडियो में आज हम लोग बात करने वाले हैं दूरी सूत्र के बारे में, यानी कि डिस्टेंस फॉर्मूला के बारे में। तो चलिए दूरी सूत्र क्या होता है पहले उसको आज हम लोग साबित करेंगे, फिर हम लोग आगे चैप्टर में बढ़ेंगे। तो माना माना दो बिंदु दो बिंदुओं P x one Y one तथा तथा Q x two Y two x two Y two के बीच की दूरी बीच की दूरी बीच की दूरी पी क्यू है। मान लेते हैं कि दो बिंदु P x one Y one और Q x two Y two के बीच की दूरी क्या है, पी क्यू है। अब यहाँ से हम लोग दूरी सूत्र ज्ञात करेंगे, ठीक है। इन दोनों के बीच की दूरी, ये दो बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात करने के लिए हम लोग एक फॉर्मूला साबित करने वाले हैं। चलिए यहाँ पे मैं निर्देशांक अक्षों को ले लेता हूँ। तो यह आपका एक्स अक्ष है, यानी एक्स और इधर एक्स डैश, ठीक है, और वाई और नीचे मैं वाई डैश ले लेता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे एक बिंदु दे देता हूँ जिसका नाम यहाँ पे लिख देते हैं P x one Y one, ठीक है, जिसका ये है बिंदु पी ले लेते हैं जिसका निर्देशांक हमारे पास दिया है, और एक दूसरा बिंदु मैं यहाँ पर क्यू ले लेता हूँ जिसका निर्देशांक हमारे पास है एक्स टू वाई टू, ठीक है। अब चलिए इन दोनों को मैं यहाँ पर मिला देता हूँ, पी क्यू को मिला देता हूँ, ठीक। चलिए अब यही दूरी कैसे ज्ञात करेंगे, इन दो बिंदुओं के बीच की दूरी कैसे ज्ञात करेंगे, उसके लिए हम लोग एक सूत्र को साबित करने वाले हैं। मैं एक काम करता हूं, P बिंदु से x अक्ष पे एक लंब खींचता हूं और इस Q बिंदु से भी x अक्ष पे एक लंब खींचता हूं, ठीक है। और फिर इस बिंदु से भी, यानी P बिंदु से भी इस रेखा पर यहाँ लंब खींचता हूं, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे मैं इसका नाम कुछ दे देता हूँ, यहाँ A दे देते हैं, यह लंब है, यहाँ इसको B दे देते हैं, यहाँ इसको C दे देते हैं। क्लियर है। चलो अब देखो मैं यहाँ लिखता हूँ, एक हम रचना किए हैं। रचना क्या किए हैं कि बिंदु बिंदु P तथा Q से Q से X अक्ष पर X अक्ष पर लंब खींचे, लंब खींचे, X अक्ष पर लंब खींचे हैं, बिंदु P और तथा Q से X अक्ष पे लंब खींचे। यानी यहाँ पे हमने दिखाया है कि PA लंब है, PA तथा QB दोनों क्या है, X अक्ष पर लंब है, X अक्ष पर लंब है, यही ना हम लोग दिखाया है। चलिए और फिर हमने एक और लंब खींचा है, PC लंब खींचे हैं QB पर, PC लंब खींचे हैं QB पर। अब चलो यहाँ पे समझो थोड़ा सा, मैं यहाँ पे मूल बिंदु को हमको जनरली तो पता है कि O से दर्शाते हैं, O लिख देता हूँ, ठीक है। अच्छा अगर मैं यहाँ पे देखूं, यह P बिंदु का निर्देशांक एक्स वन वाई वन दिया है, तो यह OA का वैल्यू आपका एक्स वन हुआ, और यह वैल्यू वाई वन हुआ, ठीक, समझ रहे हैं ना बात को। अच्छा, इसका निर्देशांक एक्स टू वाई टू दिया है, तो यह ओ बी का वैल्यू एक्स टू हुआ और इस बी क्यू का वैल्यू जो हुआ वाई टू हुआ, हुआ ना जी। चलिए अब देखो, अब यहाँ पे इसमें आओ, यह इस पे लंब है, यह इस पे लंब है, यह तीन कोण नब्बे नब्बे हो जा रहा है, तो चौथा कोण भी नब्बे हो जाएगा ना एक चतुर्भुज का। तो यह चतुर्भुज प्रत्येक कोण नब्बे है, तो यह आयत लिख सकते हैं। अतः अतः यहाँ हम लिख सकते हैं कि ए बी सी पी एक आयत है, समझ गए ना। तो आयत है तो आमने सामने की भुजाएं बराबर होंगी ना, तो मैं बी सी बराबर में ए पी लिख सकता हूं ना, बी सी बराबर ए पी बराबर में वाई वन, ठीक है। अच्छा, ए बी बराबर में ए बी बराबर में यहां पर मैं यह सी पी लिख सकता हूं, ए बी बराबर में सी पी लिख सकता हूं ना। चलिए लिख सकता हूं कि नहीं। अच्छा, तो यहां से मैं सी पी बराबर में अगर ए बी की वैल्यू की बात करूं तो ए बी का वैल्यू कैसे प्राप्त होगा, तो ए बी के लिए हम लोग को ओ बी में से ओ ए को घटाना होगा, ओ बी माइनस ओ ए। देख लो, क्योंकि सी पी ए बी के बराबर है तो ए बी को हटाकर मैं यहाँ पे ओ बी माइनस ओ ए लिख सकता हूँ। चलिए, तो ओ यहाँ से आपका सी पी का वैल्यू निकल जाएगा, इस सी पी का वैल्यू या पी सी भी लिख सकते थे, कोई दिक्कत नहीं। तो इस सी पी का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो ओ बी, ओ बी क्या है, तो ओ बी आपका है एक्स टू और ओ ए क्या है आपका एक्स वन। चलिए अब अब देखो, मैं अगर इस क्यू सी के वैल्यू की बात करूं, क्यू सी के, इस क्यू सी के, तो मैं यहाँ इस बी क्यू में से, इस बी क्यू में से बी सी घटा दूंगा तो चल जाएगा। चलिए, तो क्यू सी बराबर में क्या हो जाएगा, तो बी सी का वैल्यू, बी क्यू का वैल्यू कितना होगा, तो यह बी क्यू आपका वाई टू है, वाई टू, और बी सी आपका क्या है, तो देख लो यहाँ पे बी सी किसके बराबर है, वाई वन के बराबर है। समझ गए ना। अब देखो मैं क्या करता हूँ, मैं चलता हूँ यहाँ पे त्रिभुज क्यू पी सी में, ठीक है, क्यू पी सी में, चूंकि यह एक समकोण त्रिभुज होगा, यह 90 होगा ना जी, समकोण त्रिभुज होगा, तो इस समकोण त्रिभुज में मैं यहाँ पे लिख सकता हूं कि पी क्यू स्क्वायर बराबर में सी पी स्क्वायर प्लस में क्यू सी स्क्वायर। देख लो, पी क्यू स्क्वायर बराबर में सी पी स्क्वायर प्लस में क्यू सी स्क्वायर हो जाएगा पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से हम लोग पढ़े हुए हैं ना पाइथागोरस प्रमेय को। चलिए यहाँ से हो जाएगा। अब यहाँ से पी क्यू स्क्वायर बराबर में सी पी की जगह पे मैं वैल्यू लिख देता हूँ, यह x two minus x one, x two minus x one, square है तो स्क्वायर देता हूँ, और क्यू सी के जगह पे यह लिख देता हूँ y two minus y one, square है तो स्क्वायर, यह स्क्वायर जाकर उधर रूट में लग जाएगा, यानी पी क्यू बराबर आ जाएगा Root under x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। तो यही आपका दूरी सूत्र कहलाता है, यही जो है ना, यह आपका दूरी सूत्र कहलाता है, डिस्टेंस फॉर्मूला कहलाता है। यानी कि दो बिंदु x1 y1 और x2 y2 दिए गए हों तो उनके बीच की दूरी निकालने के लिए यही हम लोग फॉर्मूला यूज करेंगे, ठीक है। तो यह साबित हो गया। अब चलो मैं एक एग्जाम्पल लेके आपको समझा देता हूँ। मान लो एक P बिंदु दिया है जिसका नियामक दो कॉमा तीन है और एक Q बिंदु दिया है जिसका नियामक माइनस दो कॉमा चार है, ठीक है। अब इन दोनों के बीच की दूरी यह PQ दूरी निकालनी है, ठीक है। तो यह कैसे निकालेंगे, तो यह PQ बराबर में हो जाएगा रूट अंडर, आपको करना क्या होगा कि एक को x1 y1 मान लेंगे और दूसरे को x2 y2 मान लेंगे, ठीक है, निर्देशांक जो दिए गए होंगे, या इसी को x2 y2, इसी को x1 y1, किसी को भी x1 y1, किसी को भी x2 y2 आप मान सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। तो अब देखो मैं यहाँ पे करता हूँ x2 minus x one यानी कि माइनस दो माइनस दो का whole square plus y two minus y one यानी कि चार माइनस तीन का होल स्क्वायर। तो यहाँ देखो यह माइनस चार का स्क्वायर और यहाँ एक का स्क्वायर, तो माइनस चार का स्क्वायर प्लस का सोलह और यहाँ एक का स्क्वायर एक, यानी कि रूट सत्रह इकाई आपका दूरी आ गया इन दोनों बिंदुओं के बीच की। तो बहुत ही आसान है दूरी निकालना। अब चलिए एक और फॉर्मूला जो है इससे संबंधित उसको साबित कर लेता हूँ। तो उसे हम लोग कह सकते हैं कि किसी, किसी बिंदु की, किसी बिंदु की मूल बिंदु से दूरी, मूल बिंदु से दूरी, बिंदु से दूरी कैसे ज्ञात करेंगे उसके बारे में बात करते हैं। तो मान लेते हैं, माना P x one y x y, P x y एक बिंदु है, एक बिंदु है हमारे पास यहाँ दिया गया है। तो हमें इसकी दूरी मूल बिंदु से कैसे हम लोग ज्ञात करेंगे उसके लिए हम लोग एक फॉर्मूला प्राप्त करते हैं। चलिए इसको समझ लीजिए, छोटा सा है, इसको भी जानना जरूरी है आपको, एक्सरसाइज में हम लोग यूज करने वाले हैं। Y इधर y डैश, ठीक है। चलिए मैं इधर एक बिंदु ले लेता हूँ P जिसका नियामक है x कॉमा वाई। अच्छा, इसकी दूरी मूल बिंदु से, यानी कि यहाँ से इसकी दूरी क्या होगी यही हमें ज्ञात करना है, ठीक है। तो यह ओ हो गया। तो आप इसके मदद से भी निकाल सकते हैं या यहाँ पे लंब खींच के भी अपना काम कर सकते हैं, दोनों काम कर सकते हैं। चलिए मैं दोनों से दिखा देता हूँ। आपको यह पता है, आपको यह पता है, आप चाहो तो यहाँ से एक लंब खींच सकते हो, ठीक है। चलिए तो यह हम एक रचना किए हैं कि पी ए, पी ए एक्स अक्ष पर लंब है, एक्स अक्ष पर लंब है, ठीक है। यह हम लोग रचना किए हैं, ठीक। अब देखो मैं यहाँ पे ओ पी स्क्वायर की बात करूंगा तो वह ओ ए स्क्वायर प्लस में ए पी स्क्वायर हो जाएगा ना पाइथागोरस से, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से।
देख लो ओ पी स्क्वायर जो होगा O A square plus A P square, तो ओ ए का वैल्यू एक्स होगा और इसका वाई, तो यहाँ ओ पी स्क्वायर बराबर root under sorry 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 ये है आपका एक्स का स्क्वायर और यह हो जाएगा वाई का स्क्वायर, दोनों का वैल्यू रख दिए, ये स्क्वायर आके रूट में अब लगेगा root x square plus y square, यानी कि जिस बिंदु की दूरी मूल बिंदु से निकालनी होगी तो यहाँ पे वही फॉर्मूला हो जाएगा root under x square plus y square. इसे साबित करने के लिए हम लोग इस फॉर्मूले का भी यूज कर सकते हैं। देखो OP बराबर में मैंने यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे किस तरह से दूरी सूत्र देख रहे हैं कि दो बिंदुओं के बीच की दूरी, तो यह तो एक पी एक्स वाई दिया, मूल बिंदु का नियामक तो जीरो जीरो होता है पता ही है, तो एक को एक्स वन वाई वन और एक को एक्स टू वाई टू माने तो हो जाएगा एक्स माइनस जीरो का स्क्वायर और प्लस वाई माइनस जीरो का स्क्वायर। यहाँ से भी प्रूफ हो गया x square plus y square. तो दो तरीका है, ऐसे प्रूफ करो चाहे ऐसे प्रूफ करो, समझ गए। अब देखिए कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स है, उन सबको याद रखना होगा तभी हम लोग एक्सरसाइज में आगे क्वेश्चंस को बना पाएंगे। तो उन चीजों को मैं पहले समझा देता हूँ। जैसे क्वेश्चन में कह देगा कि दूरी सूत्र की मदद से हमें साबित करना है कि कोई समबाहु त्रिभुज है, समबाहु त्रिभुज है, कोई त्रिभुज के शीर्ष के निर्देशांक दे देगा ए बी सी, इन तीनों के निर्देशांक दे देगा और कहेगा कि साबित करें कि ये समबाहु त्रिभुज है। तो हम लोग जानते हैं कि समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजाएं बराबर होती है, तो हम लोग दूरी सूत्र का प्रयोग करके तीनों भुजाएं निकालेंगे और अगर वो आपस में बराबर हो गई तो आपका समझ, समझ लेना कि समबाहु त्रिभुज हो गया, समझ गए। और भी इसके प्रॉपर्टीज होते हैं, लेकिन हमें दूरी सूत्र पर क्या क्या देखना है वही हम लोग बात करेंगे अभी, बाकी चीजों के बारे में बात नहीं करेंगे, ठीक है। तो तीनों भुजाएं बराबर, अगर कहेगा कि साबित करें कि समबाहु त्रिभुज है तो आपको पता है कि समबाहु त्रिभुज की ये आपकी तीनों भुजाएं बराबर होती है। अच्छा समद्विबाहु कहते तब, समद्विबाहु कहते तब, तो समद्विबाहु में आपको देखना होगा कि कम से कम दो भुजाएं बराबर हो, ए बी बराबर ए सी, समबाहु समद्विबाहु त्रिभुज की दो भुजाएं बराबर होती है। अब जरूरी नहीं है कि ए बी बराबर ए सी हो, ए बी बराबर बी सी भी हो सकता है, चाहे ए सी बराबर बी सी भी हो सकता है, कोई भी दो भुजा बराबर हो गई तो वह समबाहु समद्विबाहु हो जाता है, ये आपको पता है। अच्छा विषमबाहु नहीं पूछेगा आपसे। चलिए और भी है कुछ प्रॉपर्टी, उनको समझा देता हूँ। मान लीजिए कह दे आपको साबित करना है कि आयत है, तो आयत के लिए क्या करना होगा, तो आयत का आमने सामने का भुजा बराबर होता है, आयत का आमने सामने का भुजा बराबर होता है, तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ ए बी बराबर में डी सी और ए डी बराबर में बी सी, आमने सामने की भुजा बराबर होती है। तो खाली इससे तो काम नहीं चलेगा, आपको क्या करना होगा, आपको विकर्ण भी निकाल लेना होगा इसका, क्योंकि देखो अगर बात करें आमने सामने की भुजा बराबर दिखाने का तो वर्ग में भी बराबर हो जाएगा, आपके समांतर चतुर्भुज में भी बराबर हो जाएगा, तो इसीलिए विकर्ण निकाल लेंगे, तो विकर्ण बराबर होगा तब यहाँ कह सकते हैं विकर्ण भी बराबर हो और आमने सामने का भुजा भी बराबर हो तब वह आयत होगा। उसी तरह से मैं वर्ग की बात करूं तो वर्ग होने के लिए क्या होना चाहिए, तो प्रत्येक भुजा बराबर होना चाहिए, प्रत्येक भुजा बराबर होना चाहिए और विकर्ण भी बराबर होना चाहिए, यानी ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर ए डी।
प्रत्येक भुजा बराबर हो और विकर्ण आपस में बराबर हो, ए सी बराबर में बी डी। तो ठीक है, इसी तरह से हमें चेक करना होगा ए सी बराबर बी डी। अगर मान लो समांतर चतुर्भुज की बात करेगा, समांतर चतुर्भुज मैं लिख भी देता हूं, चलिए समांतर चतुर्भुज कहेगा तो समांतर चतुर्भुज में क्या करेंगे, समांतर चतुर्भुज में एक चित्र बना लेता हूं यहाँ पे, फिर उसके बाद उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। चलिए ये आपका एक समांतर चतुर्भुज हो गया, इसका नाम देता हूं मैं यहाँ पे ए बी सी डी। तो समांतर चतुर्भुज में ध्यान रखना होगा कि आमने सामने की भुजा तो बराबर होती ही है, आमने सामने की भुजा बराबर होती है, लेकिन विकर्ण बराबर नहीं होता है। तो विकर्ण भी निकालेंगे, अगर वह बराबर नहीं हुआ तो वह आपका समांतर चतुर्भुज हो जाएगा, लेकिन अगर विकर्ण भी बराबर हो जा रहा है तब वो आपका आयत होगा, है ना जी, ध्यान रखना। यही सब कुछ बेसिक कंसेप्ट है, इनको जानना जरूरी है। उसी तरह का सम चतुर्भुज, सम चतुर्भुज साबित करने के लिए दे दें सम चतुर्भुज। तो सम चतुर्भुज में हम लोग क्या जानते हैं कि सम चतुर्भुज की चारों भुजाएं बराबर होती हैं, चारों भुजाएं बराबर होती हैं, ठीक है। सम चतुर्भुज की चारों भुजाएं बराबर होती है, ए बी सी डी। तो ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर ए डी। अब लेकिन तो यार आपके वर्ग में भी होता है, वर्ग में भी होता है, लेकिन इसमें विकर्ण बराबर नहीं होता, A C not equal to B D, ठीक है। तो यही थोड़ा थोड़ा का अंतर है, आपको प्रूव करने में आसानी रहेगा, विकर्ण बराबर नहीं होता है, ठीक है। चलिए अब कह दे आपसे क्वेश्चन में कि दिखाना है संरेख के बारे में। जैसे मान लो कहते हैं यहाँ पर कि आपके पास यह तीन बिंदु दिए गए हैं, यहाँ पे एक रेखा ले लेता हूं ए बी सी, यह तीन बिंदु है संरेख के बारे में, संरेख के बारे में यानी कोलिनियर के बारे में। अच्छा, हम लोग संरेख की परिभाषा नाइन्थ में पढ़े हुए हैं कि तीन या तीन से अधिक बिंदु संरेख कहलाते हैं यदि वह एक ही रेखा पर स्थित हो। तो इसको हम लोग दूरी सूत्र से कैसे दिखाएंगे कि संरेख है, तो आपको करना होगा कि इसमें A B B C, A B और बी सी निकालेंगे, वह ए सी के बराबर हो गया तो संरेख है। क्योंकि देखो अगर मान लो अगर संरेख नहीं होता ना तो देख लो, मान लो आप यहाँ पे देख लो ए बी सी तीन बिंदु है, संरेख नहीं है नया, तो ए से बी की दूरी और बी से सी की दूरी निकालोगे तो क्या वह ए से सी की दूरी के बराबर होगा? नहीं ना होगा। तो अगर वो संरेख होगा तभी ऐसा होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो यही इतने ही आपके बेसिक कंसेप्ट हैं जिनको हम लोग यूज करके एक्सरसाइज में बनाने वाले हैं क्वेश्चन को। तो ये सब जानने जरूरी है। चलिए अब हम लोग एक्सरसाइज में चलते हैं और दूरी सूत्र के प्रयोग से क्वेश्चनों को साबित करते हैं और उनसे संबंधित ये जितने भी आपको प्रॉपर्टी बताए हैं इन सबको भी ध्यान रखना होगा। एक्चुअल में बता दें तो इनके प्रॉपर्टी बहुत सारे हैं, लेकिन हमें भुजाओं से ही मतलब है, विकर्णों से ही मतलब है, बाकी चीज से इस चैप्टर में नहीं मतलब है। चलिए क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। एक्सरसाइज है आपका 7.2। कह रहा है क्वेश्चन में कि निम्नलिखित बिंदु युग्मों के बीच की दूरी निकालिए। बहुत सिंपल है यार, दिया है जीरो कॉमा जीरो एक बिंदु और दूसरा है माइनस पाँच कॉमा बारह। तो मैं चाहूँ तो यहाँ पे एक रेखा ले लेता हूँ, ठीक है, या दो बिंदु लेके उनको मिला देता हूँ इस तरह से, वो अच्छा रहेगा।
एक बिंदु मैं यहाँ पे P ले लेता हूँ जिसका नियामक जीरो जीरो ले लेता हूँ, और एक बिंदु Q ले लेता हूँ जिसका नियामक माइनस पाँच कॉमा बारह लेता हूँ, प्लस का बारह है, ठीक है, माइनस पाँच कॉमा प्लस का बारह है। चलो तो इन दोनों के बीच की दूरी यही जो है ना, ये आपको PQ यही निकालनी है। तो सिंपल है, अभी तो मैंने बताया PQ बराबर दूरी सूत्र आपको बताया ना क्या होता है फॉर्मूला, तो रूट अंडर मैं यहाँ लिख भी दूंगा तो ठीक रहेगा, दूरी सूत्र लिख दिया, लिख देना आप लोग भी, दूरी सूत्र root under x two minus x one का square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो एक को आप एक्स वन वाई वन मान लोगे और दूसरे वाले को एक्स टू वाई टू, तो हो जाएगा आपका माइनस फाइव माइनस जीरो का स्क्वायर और प्लस में बारह माइनस जीरो का स्क्वायर। तो यहाँ देखो आपका क्या आ जाएगा, आपका माइनस पाँच का स्क्वायर प्लस का पच्चीस और बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस, घटेगा तो जीरो कोई फर्क थोड़े पड़ेगा, वन सिक्सटी नाइन या तेरह का स्क्वायर होता है, तेरह आ गया। उसी तरह बाकी भी है क्वेश्चन, ये तो बहुत ईजी इजी है। चलो इसमें का एक दो और देख लेता हूँ। चलो इसमें का मैं एक चार नंबर आपको बता देता हूँ, पाँच कॉमा माइनस बारह और नौ कॉमा माइनस नौ, इन दोनों के बीच की, तो एक को बिंदु P ले लेते हैं पाँच कॉमा माइनस बारह, एक बिंदु Q ले लेते हैं नौ कॉमा माइनस नौ, इन दोनों के बीच की दूरी जो है ना वह PQ, वही आपको निकालनी है, ठीक है। चलिए तो यह PQ निकालना है, तो पहले मैं दूरी सूत्र यहाँ लिख दूंगा, अच्छा रहेगा। दूरी सूत्र क्या होता है, तो root under x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। चलिए तो पी क्यू बराबर हो जाएगा रूट अंडर, आप एक्स वन वाई वन इसको मान लो, एक्स टू वाई टू इसको मान लो, x one y one x two y two, तो हो जाएगा यहाँ पे नाइन माइनस फाइव का स्क्वायर और प्लस आपका माइनस नाइन और माइनस, यहाँ फॉर्मूले माइनस है ना और यहाँ भी माइनस, तो यहाँ डायरेक्ट प्लस कर देता हूँ और प्लस बारह का स्क्वायर। चलिए यहाँ घट जाएगा आपका चार हो जाएगा और यहाँ भी घटेगा आपका तीन हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, तो यहाँ हो जाएगा सोलह और प्लस में तीन का स्क्वायर नौ, तो यहाँ जोड़ देते हैं, जोड़ देते हैं तो रूट अंडर पच्चीस यानी कि यह पाँच आ जाएगा यहाँ से। कितना सिंपल क्वेश्चन है। चलो क्वेश्चन नंबर इसमें का एक छः नंबर देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक बिंदु P ले लेते हैं ए कॉमा बी और एक बिंदु Q ले लेते हैं minus A comma minus B, इन दोनों के बीच की दूरी जो PQ है यही आपको निकालनी है। तो हम लोग दूरी सूत्र तो पता ही है, दूरी सूत्र क्या होता है, तो root under x two minus x one का square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, है ना। तो एक बिंदु एक्स वन वाई वन हो जाएगा और एक दूसरा जो होगा उसके नियामक एक्स टू वाई टू हो जाएंगे। तो यह दूरी पी क्यू जो निकालना है रूट अंडर आपका हो जाएगा माइनस ए माइनस ए का whole square plus minus B minus B का होल स्क्वायर। चलिए यहाँ हो जाएगा माइनस टू ए का स्क्वायर और यहाँ माइनस टू बी का स्क्वायर, तो यहाँ आ जाएगा दोनों जगह फोर ए स्क्वायर और four B square, four common कर लेंगे तो आ जाएगा root under A square plus B square, है ना। चलिए अब देखो यहाँ पे फोर बाहर निकलेगा तो टू हो जाएगा, two root under A square plus B square आपका आंसर हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, जांच करें कि बिंदु एक कॉमा माइनस एक माइनस पाँच कॉमा सात और दो कॉमा पाँच बिंदु माइनस दो कॉमा तीन से समदुरुस्त है कि नहीं, ठीक है। यानी कहने का मतलब है, देखो इस बिंदु को मान लेते हैं P, ठीक है, यह P बिंदु है जिसका नियामक माइनस दो कॉमा तीन है। दूसरा बिंदु है आपका, आपका यहाँ दिया है A एक कॉमा माइनस एक, B माइनस पाँच कॉमा सात, एक को C मान लेता हूँ, C दे देता हूँ इसका दो कॉमा पाँच। तो यह तीनों बिंदु जो है ना, देखो कह रहे हैं जांच करें कि ये तीनों बिंदु जो दिए गए हैं या बिंदु इतना से समदुरुस्त है कि नहीं, यानी कि समान दूरी पर है कि नहीं, है ना। चलिए तो यानी आपको दिखाना है कि पी ए बराबर पी बी बराबर पी सी है या नहीं है, पी ए बराबर पी बी बराबर पी सी है कि नहीं है, यही दिखाना। चलिए मान लेते हैं, माना माना पी माइनस दो कॉमा तीन, ए एक कॉमा माइनस एक, बी माइनस पाँच कॉमा सात तथा सी दो कॉमा पाँच, चार बिंदु है, चार बिंदु है, ठीक है। हमें बस यहाँ चेक करना होगा। तो आप पहले आप यहाँ लिख लो दूरी सूत्र, दूरी सूत्र क्या हो जाएगा, root under x two minus x one का स्क्वायर और plus y two minus y one का स्क्वायर, यही ना होता है। चलिए तो मैं पी ए निकालता हूँ, तो हो जाएगा रूट अंडर, आप इसको एक्स वन वाई वन और उसको एक्स टू वाई टू मान लो, या इस या आप इसी को एक्स टू वाई टू उसको एक्स वन वाई वन मान लो, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, मतलब आप ध्यान रखना इसके पहले में से इसके पहले को घटाना, इसके दूसरे में से इसके दूसरे को घटाना, तो हो जाएगा वन माइनस माइनस टू है तो प्लस टू कर देता हूँ, एक फॉर्मूले माइनस है एक माइनस यहाँ है, और फिर y two minus y one यानी कि माइनस वन और फिर आपका माइनस का तीन का स्क्वायर। चलिए सॉल्व करते हैं यहाँ पर, तो यहाँ आ जाएगा आपका तीन का स्क्वायर, यहाँ आ जाएगा माइनस चार का स्क्वायर, तो नौ और प्लस में सोलह यानी रूट पच्चीस यानी आ जाएगा पाँच।
चलिए पी बी निकालता हूँ, रूट अंडर हो जाएगा माइनस पाँच माइनस माइनस पाँच माइनस माइनस दो, तो यहाँ प्लस दो कर देता हूँ, और फिर आपका हो जाएगा सात माइनस तीन का स्क्वायर, तो यहाँ घटेगा माइनस तीन का स्क्वायर और यहाँ आपका चार का स्क्वायर, तो यहाँ भी आपका वही रूट पच्चीस यानी कि पाँच आ जाएगा। अच्छा पीसी निकाल के देख लेता हूँ, तो पीसी बराबर में हो जाएगा, पीसी बराबर में हो जाएगा रूट अंडर दो माइनस माइनस प्लस दो हो जाएगा, दो माइनस में प्लस दो और प्लस पाँच माइनस तीन का स्क्वायर। देखो इसको सॉल्व करो, चलिए तो यह दो दो चार हो जाएगा, चार का स्क्वायर और प्लस दो का स्क्वायर, घटेगा तो दो ही ना आएगा, तो सोलह और प्लस में दो का स्क्वायर चार, बीस रूट बीस यानी कि दो रूट पाँच हो जाएगा। तो क्या यह दोनों बराबर है? तो यहाँ देख रहे हैं कि पी ए बराबर है पी बी, लेकिन पी सी के बराबर नहीं है। या तो यहाँ कह सकते हैं कि बिंदु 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 ए बी तथा सी, सी ए बी तथा सी बिंदु पी से, पी से समदूरस्थ नहीं है, समदूरस्थ नहीं है यानी समान दूरी पर नहीं है, समझ गए ना, या समदूरस्थ नहीं है। क्वेश्चन नंबर तीन का एक देखो, ए का मान निकाले, यदि यह और यह दो बिंदु दिए गए हैं या इनके बीच की दूरी जो है आपके पास आठ है। चलिए एक बिंदु को P ले लेता हूँ जिसका नियामक एक कॉमा दो है, और एक बिंदु Q ले लेता हूँ जिसका नियामक तीन कॉमा चार है। तो इन दोनों के बीच की दूरी यानी कि यह PQ जो दूरी है वह आठ दिया है। यह मान लूंगा कि माना P एक कॉमा दो तथा Q तथा Q तीन कॉमा चार के बीच की दूरी के बीच की दूरी आठ है, यानी कि PQ बराबर में आठ दिया है। दोनों तरफ वर्ग कर देता हूँ, इसलिए ऐसा कर रहा हूं ताकि रूट ना लगे। वर्ग करने पर वर्ग करने पर तो यहाँ से पी क्यू स्क्वायर बराबर में आठ का स्क्वायर हो जाएगा। तो मैं पी क्यू बराबर में रूट लिखता हूं तो रूट अब की बार नहीं लगाऊंगा क्योंकि स्क्वायर आ गया है, तो हो जाएगा यहाँ पे आपका ए माइनस तीन का स्क्वायर और प्लस दो माइनस चार का स्क्वायर बराबर में आठ का स्क्वायर, ए माइनस थ्री का स्क्वायर और ए माइनस चार का स्क्वायर बराबर में आठ का स्क्वायर। यहाँ सॉल्व करो, A square minus two into A into three और प्लस थ्री का स्क्वायर, यहाँ घटेगा माइनस दो का स्क्वायर, तो माइनस दो का स्क्वायर प्लस का चार ही हो जाएगा, या लिख देता हूँ अगले स्टेप में स्क्वायर किया जाएगा।
अच्छा आठ का स्क्वायर, तो ये आठ का स्क्वायर चौंसठ लिख देता हूँ यहाँ पे, ये तो लिख सकता हूँ ना। चलिए अगले स्टेप में देखते हैं। ए स्क्वायर माइनस का सिक्स है, यहाँ देखो यह नौ, यह आपका हो जाएगा चार, यह माइनस का चौंसठ इधर आ गया, तो ए स्क्वायर माइनस का सिक्स है, ये नौ चार तेरह, और तेरह को घटा दो इस माइनस चौसठ, तो माइनस का इक्यावन आ जाएगा, इक्यावन आ जाएगा ना, यही ना होगा आपका। चलिए तो ए का मान निकाल लेते हैं, तो यहाँ द्विघात सूत्र लगा देंगे, तो ए बराबर में हो जाएगा root under minus B minus minus six plus minus root under B square यानी कि माइनस सिक्स का स्क्वायर माइनस फोर, ए के जगह पे यहाँ वन है इसके साथ गुना में, और सी के जगह यहाँ माइनस का इक्यावन और बटा में टू इंटू ए के जगह पे वन। चलिए तो छः प्लस माइनस रूट अंडर छत्तीस प्लस में दो सौ चार और बटा में दो, ठीक है आगे सॉल्व करते हैं। छः प्लस रूट अंडर दो सौ चालीस बटा में दो, तो छः plus root plus minus root under यहाँ पे क्या आ जाएगा, तो दो गुना दो गुना साठ, छः दूना बारह, बारह दूना चौबीस, पेयर बन गया ना, बाहर निकालते हैं। चलिए तो यहाँ हो जाएगा छः प्लस माइनस दो रूट साठ, ऊपर से दो कॉमन कर लो, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा तीन प्लस माइनस रूट साठ बटा में दो, दो से दो काट दिए, यानी कि यहाँ से हमें ए का वैल्यू प्राप्त जो हुआ वह three plus minus root under साठ हो गया, समझ गए ना। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन का दो देखो, कह रहा है दस इकाई वाली रेखा का एक अंत बिंदु जो है ना आपका माइनस दो कॉमा तीन है। चलिए एक काम करते हैं, मैं एक रेखा ले लेता हूँ, इसकी लंबाई कितनी है दस इकाई है, इसका नाम पी क्यू ले लेता हूँ, और एक अंत बिंदु जो दिया है माइनस दो कॉमा तीन है, ठीक है, और दूसरे अंत बिंदु की कोटि जो है ना नौ है, तो सिद्ध करें कि दूसरे छोर का अंत बिंदु, दूसरे छोर यानी कि दूसरा अंत बिंदु जो है ना उसका भुज छः या माइनस दस होगा, तो भुज को हम लोग एक्स मान लेते हैं और कोटि आपका दिया है नाइन। चलिए यहाँ सेम काम, वही पी क्यू बराबर में दस, दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर, तो यहाँ से आपका हो जाएगा पी क्यू का स्क्वायर बराबर में दस का स्क्वायर, पी क्यू वही दूरी सूत्र लगा देंगे तो x प्लस दो हो जाएगा, देख लो इतना माइनस इतना तो ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा, और प्लस नाइन माइनस थ्री का स्क्वायर, चलिए बराबर में दस का स्क्वायर सौ। चलिए यहाँ पे सॉल्व करते हैं, यहाँ x square plus two into x into two plus two का स्क्वायर, यहाँ घटेगा तो छः का स्क्वायर छत्तीस हो जाएगा और माइनस का सौ बराबर में जीरो, तो एक्स स्क्वायर प्लस का चार एक्स, अच्छा यहाँ देखो दो का स्क्वायर चार, ये जो भी आपका चालीस हो गया और इसमें से घटा दिए साठ आ गया, चलिए अब यहाँ पे मैं इसका गुणनखंड कर देता हूँ, एक्स का वैल्यू निकल जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस का दस एक्स माइनस का छः एक्स माइनस का साठ बराबर जीरो। एक्स का मान निकालते हैं तो एक्स प्लस दस, यहाँ से एक्स कॉमन हो गया, यहाँ पे छः कॉमन हो गया, दोनों ब्रैकेट में सेम एक्स प्लस दस को कॉमन कर लिए, यहाँ पे एक्स बच गया, यहाँ पे माइनस छः, अलग अलग कर दो, एक्स प्लस दस बराबर में जीरो और एक्स माइनस छः बराबर जीरो, तो एक्स बराबर यहाँ से माइनस दस या एक्स बराबर छः, तो भुज देखो तो दस या माइनस छः, माइनस दस या प्लस का छः होगा। चलिए थ्री का थ्री नंबर भी सेम क्वेश्चन आ गया पिछले क्वेश्चन में की तरह, पी और क्यू के बीच की दूरी दस इकाई है, यानी पी क्यू बराबर में यहाँ दस दिया है, यही दोनों तरफ वर्ग कर दो, दोनों तरफ वर्ग करने पर, वर्ग करने पर तो क्या हो जाएगा, पी क्यू का स्क्वायर बराबर में दस का स्क्वायर। चलिए पी क्यू स्क्वायर यानी क्या आ जाएगा दस माइनस दो का स्क्वायर और plus y minus minus plus हो जाएगा प्लस थ्री का स्क्वायर बराबर में सौ। आगे सॉल्व कर सकते हो ना, यहाँ आठ का स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ वाई स्क्वायर प्लस में two into y into three plus three का स्क्वायर माइनस का सौ। चलिए वाई स्क्वायर प्लस का यहाँ पे कितना जगह तीन दूना छः वाई, अच्छा आठ का स्क्वायर चौंसठ, तीन का स्क्वायर नौ, तो चौंसठ में नौ जोड़ेंगे, चौंसठ में नौ जोड़ दोगे कितना आ जाएगा अभी नौ चार तेरह का तीन एक छः एक सात तिहत्तर, सौ में से घटा देंगे यानी माइनस का सत्ताईस बराबर में जीरो। इसका गुणनखंड कर दो, यहाँ पर आ जाएगा माइनस नौ और तीन, वाई स्क्वायर प्लस का नाइन वाई माइनस का तीन वाई माइनस का सत्ताईस बराबर zero. Y common y plus nine minus तीन कॉमन वाई प्लस नाइन, दोनों ब्रैकेट में सेम आ गया, वाई प्लस नाइन को कॉमन कर लो तो वाई माइनस तीन बराबर में जीरो, अलग अलग कर दो, यहाँ से आ गया वैल्यू, तो वाई प्लस नाइन बराबर जीरो और वाई माइनस तीन बराबर में जीरो, वाई का मान माइनस नाइन और वाई का मान थ्री। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, इससे रिलेटेड वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, पूरे बुक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। साथ ही साथ NCERT Bharati Bhawan का भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है और KC Sinha का तो है ही। Thanks for watching the video.